नमस्कार, मैं डॉक्टर स्वाति मिश्रा, आप सभी का मेरे चैनल Swats Passion पे स्वागत है। पिछले वीडियो में हम लोगों ने सोशल थॉट के बारे में पढ़ा था। सोशल थॉट क्या होते हैं, थॉट्स क्या होते हैं, और मैंने कहा था कि मैं अगले वीडियो में जो मेरा इनकमिंग वीडियो होगा उसमें मैं Sociological theories के बारे में बात करूंगी, क्योंकि अब आगे अगर हमें क्लासिकल थिंकर्स पढ़ने होंगे, क्योंकि B A second third year के आगे सिलेबस में है क्लासिकल थिंकर्स, तो उसके पहले we all have to know about the concept of theories, concept of sociological theories. तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना ये वीडियो सोशियोलॉजिकल थ्योरी। प्लीज़ उससे पहले आप मुझे सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए हैं तो ज़रूर कर लीजिए, comments दीजिए और लाइक बटन को ज़रूर क्लिक करिएगा। तो स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। Sociologists study social events, interaction and patterns, and they develop a theory in an attempt to explain why things work as they do. समाजशास्त्रीय सामाजिक घटनाओं, अंतःक्रियाओं और प्रतिमानों का अध्ययन करते हैं और वह यह समझाने की कोशिश में है कि चीज़ें क्यों काम करती हैं और सिद्धांत विकसित करते हैं। देखिए, अब रहा एक्सप्लेनेशन की बात, तो सबसे पहले जो सोशियोलॉजिस्ट का काम क्या होता है, सोशियोलॉजिस्ट का काम होता है कि जो दिन प्रतिदिन की सामाजिक घटनाएं घट रही हैं, ठीक है, बहुत सारी घटनाएं होती हैं, हम एक्शन कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं, हम एक दूसरे से इंटरेक्शन कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं, या और भी बहुत सारे सोशल इवेंट्स जो होते हैं उनको समझने के लिए, इंटरेक्शन को समझने के लिए, इंटरेक्शन मतलब कि दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच में जब आपस में अंतःक्रिया होती है, मतलब एक्शन उसका रिएक्शन मिला करके इंटरेक्शन बनता है। मतलब हमने कोई काम किया, उसका रिएक्शन आया और फिर इन दोनों से एक्शन रिएक्शन मिल करके इंटरेक्शन होता है। तो इस इंटरेक्शन को देखने के लिए इस तरह की चीज़ों को जो सोसाइटी में घट रही हैं उनका अध्ययन करने के लिए सोशियोलॉजिस्ट की भूमिका निर्धारित है कि सोशियोलॉजिस्ट को क्या करना है। Sociological और इसी के लिए वो Theories को डेवलप करता है। किसी चीज़ को समझने के लिए उस सिद्धांत को विकसित किया जाता है और फिर उसके आईने से किसी चीज़ को हम विश्लेषित करते हैं कि कोई घटना घट रही है तो उसके पीछे कारण क्या है, ठीक है। इसको समझने के लिए सोशियोलॉजिस्ट का रोल है। मैं बहुत सिंपलेस्ट फॉर्म में बता रही हूँ बीए थर्ड ईयर के बच्चों के according. Sociological theory seeks to explain social phenomena. Theories can be used to create a testable proposition called a hypothesis about society. तो समाज के संदर्भ में हम कुछ उपकल्पनाएँ बनाते हैं। मैं आपको एक एग्जाम्पल देके बताती हूँ कि मान लीजिए कि आपको कोई रिसर्च करने जाना है फील्ड में, ठीक है, तो आप कुछ ऑब्जेक्टिव्स फ्रेम करेंगे कि आपको क्या-क्या अध्ययन करना है। फॉर एग्जाम्पल कि जैसे मान लीजिए कि आपको, अ, इसी समय कोरोना का पीरियड चूँकि चल रहा है, तो कोरोना काल में विमेन के सोशल इकोनॉमिक स्टेटस पे क्या इफेक्ट पड़ा, ठीक है, ये आपको एक रिसर्च करने मान लीजिए जाना है, ये आपका एक रिसर्च का टॉपिक है। तो आप कुछ ऑब्जेक्टिव्स फ्रेमवर्क करेंगे, जैसे कि, अ, आ, आपका पहला ऑब्जेक्टिव क्या होगा कि सोशियो स्टेटस को जानना। दूसरा ऑब्जेक्टिव क्या होगा कि, अ, have to know about the economic status of women. फिर आपका थर्ड होगा कि कोरोना के क्या इफ़ेक्ट आ रहे हैं उसका स्टडी करना। मे बी कोरोना के जो, अ, अ, वो है बायोलॉजिकल और उसके जो, अ, बाकी जो डिज़ाइन है उसके बारे में स्टडी करना। चूँकि हम, मैं सोशियोलॉजी के, अ, कंसर्न में बता रही हूँ, तो हम इस तरह के कुछ ऑब्जेक्टिव्स को फ्रेम करते हैं और फिर कुछ हाइपोथेसिस बनाते हैं। हाइपोथेसिस मतलब उपकल्पनाएं बनाते हैं। ज़रूरी नहीं है कि फील्ड में जब हम जाएँगे तो वो उपकल्पनाएँ सही होंगी, इट मे बी ट्रू और इट मे बी रॉन्ग, कुछ भी हो सकता है। जैसे कि आपने, अ, कुछ ऑब्जेक्टिव्स मैं बता रही हूँ इसी टॉपिक को लेकर के कि जैसे आपने फ्रेम किया कि जो इकोनॉमिक कंडीशन है कोरोना पीरियड में, जो विमेन की इकोनॉमिक कंडीशन है वो डाउन हुई है, ठीक है, ये है। सोशल कंडीशन में आप देखेंगे कि उनके ऊपर जो रोल, अ, जो स्ट्रेन है या जो डुअल रोल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है वो ज़्यादा बढ़ गई है, ठीक है। फिर आप क्या बताएँ कि पर फैमिली स्ट्रक्चर कहीं ना कहीं से और सुदृढ़ हुआ है। ये कुछ हम उपकल्पनाएँ सोच के फील्ड में जाते हैं इन्वेस्टिगेशन के लिए। ज़रूरी नहीं है कि ये हमारी जो सोच है वो सही होगी। तो यही बता रहा है कि जो Sociological theory है एक्सप्लेन सोशल फिनोमिना, वो सामाजिक घटनाओं प्रघटनाओं का अध्ययन करने के लिए बनाई जाती है। Theories can be used to create a testable proposition called a hypothesis.
इन्हीं हाइपोथेसिस की टेस्टिंग के लिए Theories का डेवलपमेंट होता है। आप जैसे जैसे आगे जाएंगे आप समझेंगे कि सोसाइटी के स्टडी के लिए कौन-कौन सी Theories बनी हैं। जैसे आप आगे पढ़ेंगे positivist, conflict theory, symbolic, interactionism theory, इस तरह से आप बहुत सारे Theories को बनाएंगे। और सारी Theories क्यों बनी है? इसी सोसाइटी में जो दिन प्रतिदिन की घटनाएं हो रही हैं उन्हें समझने के लिए, जो एक्शन रिएक्शन हो रहा है, that is interaction जो हो रहा है सोसाइटी में, उसको समझने के लिए, या जो भी सोशल इवेंट्स हो रहे हैं उनको जानने के लिए कि इसके, इसके होने के पीछे कारण क्या है। तो इसलिए Theories का, आ, वो बिल्डअप इसीलिए Theories की जाती हैं, ऐसा एलन ने 2006 में डिफाइन किया है। तो आप समझ रहे होंगे। आगे चलते हैं हम कि सिद्धांत वैज्ञानिक अन्वेषण का महत्वपूर्ण चरण है। जो भी Theories होती हैं, अगर हम सोशल इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन क्या होता है? सोशियोलॉजी या ह्यूमैनिटीज़ जैसे सब्जेक्ट में बहुत ज़्यादा इस पे द्वंद्व है कि सोशियोलॉजी जो है वो साइंस है या आर्ट्स है। तो अगर हम साइंटिफिक प्रोसेस से आगे बढ़ेंगे तो that is science. Sociology एक साइंस विषय के रूप में स्थापित हो रहा है। क्या है हमारा तरीका? आप जब मेथोडोलॉजी पढ़ेंगे तो वो तरीके को आप जानेंगे। मैं बहुत शॉर्ट में बता रही हूँ कि सबसे पहले एक हम टॉपिक का चयन करेंगे। टॉपिक के चयन करने के बाद से हम ऑब्जेक्टिव फ्रेम करेंगे, हाइपोथेसिस फ्रेम करेंगे, फिर हम एक यूनिवर्स डिसाइड करेंगे कि कहाँ पर हमें स्टडी करना है। जैसे बनारस है तो बनारस पे स्टडी करना है। अब बनारस पे तो पूरा स्टडी हो नहीं पाएगा, बनारस के कुछ ब्लॉक्स को हम सेलेक्ट करेंगे तो वो हमारा सैंपल होगा। फिर वहाँ कितनी फैमिलीज़ पे हमको करना है या कितने रिस्पोंडेंट्स पे करना है वो सेलेक्ट करेंगे। सैंपल साइज़ को सेलेक्ट करने के लिए बहुत सारे मेथोडोलॉजी होती है कि हम रैंडम सैम्पलिंग टेक्निक का इस्तेमाल कर रहे हैं या हम सेंसस मेथड का इस्तेमाल कर रहे हैं या हम स्नोबॉल तरीके से सैंपल साइज़ को कलेक्ट कर रहे हैं। तो ये मेथोडोलॉजी को एडॉप्ट हम करेंगे। उसके बाद से हम प्राइमरी और सेकेंडरी जो डेटा है उस पर फोकस करेंगे। जो, जो, जो भी सेकेंडरी डेटाज हैं हमारे पास, जैसे उसी टॉपिक से रिलेटेड इससे पहले कोई रिसर्च हुआ है या नहीं हुआ है, कोई मैगज़ीन में, कोई न्यूज़पेपर में कुछ ऐसे आर्टिकल्स आए हैं कि नहीं, हम उसको स्टडी करेंगे और उनमें क्या चीज़ मिसिंग है, हम मिसिंग पॉइंट को निकालेंगे और फिर हम अपना आगे रिसर्च शुरू करेंगे। तो ये जो प्रोसेस है ये होता है साइंटिफिक मेथड। और जब हम सैंपल कलेक्ट करके आएंगे तो फिर सैंपल का हम टेब्यूलेशन करेंगे, फिर उसको हम अलग-अलग क्लासीफाई करेंगे, फिर उसका एनालिसिस करेंगे। मतलब जो भी हमारा रिजल्ट आया हम उसको राइट डाउन, ये नहीं कि हम उसको रॉ फॉर्म में आप सामने रख देंगे, हम उसको फिर राइट अप करेंगे हम उसका रेफरेंसेस को देते हुए। तो ये जो पूरे तरीके हैं ये होता है साइंटिफिक मेथड्स। तो साइंटिफिक मेथड्स को पास करते हुए जो चीज़ बिल्डअप होती है वो थ्योरी होती है। इसीलिए ये लाइन लिखा गया है कि सिद्धांत वैचारिक अन्वेषण का महत्वपूर्ण चरण है। गुडे तथा हार्ट ने इसे विज्ञान का एक उपकरण माना है क्योंकि इससे हमें वैज्ञानिक दृष्टिकोण का पता चलता है। Theory is an important stage of scientific investigation. मैंने साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन बताया सोशल साइंसेज में कि हम इस, इस प्रोसेस से आगे बढ़ते हैं। Goode and Hart are considered as a tool of science because it gives a scientific perspective. अगर इन तरीकों से जब हम आगे कोई काम करते हैं और उससे जो हम रिजल्ट निकालते हैं वो थ्योरी बनती है, ठीक है। तो थ्योरी जो है, जैसे पिछले, अ, वीडियोस में मैंने बताया था सोशल थॉट, और अब पढ़ा रही हूँ Sociological theory. दोनों में डिफरेंस क्या है कि सोशल थॉट जो है वो साइंटिफिक प्रोसेस से गुजरा हुआ एक कोई चीज़ नहीं है, क्योंकि हमारे मन में कोई विचार आया और उस विचार में जब समाज की सामूहिकता जुड़ गई तो वो सोशल थॉट हुआ, बट वो ज़रूरी नहीं है कि वो साइंटिफिक तरीके से, अ, आगे प्रूफ किया हो। पर जब वही थॉट को हम साइंटिफिक तरीके से प्रूफ कर देंगे, जो मैंने पूरा तरीका बताया, जो स्टेप बताया, वो उसके बाद जो निर्मित होगा वो Sociological theory बिल्डअप होगी। और उसी Sociological theory के आधार पे जो समाज की घटनाएँ घट रही हैं, समाज में जो अंतःक्रियाएं हो रही हैं व्यक्तियों के बीच में, सोशल इवेंट्स हो रहे हैं, सोशल फिनोमिना हो रहे हैं, इंटरेक्शंस हो रहे हैं, उसकी स्टडी हम करते हैं इन्हीं थ्योरीज के हेल्प से। समझ में आया अच्छे से? आगे बढ़ते हैं। तथ्यों को सुव्यवस्थित करने, देखिए तथ्य मतलब फैक्ट जो हम कलेक्ट किए हैं जब हम इन्वेस्टिगेशन के लिए उतरे फील्ड में और जो हमने फैक्ट किया डाटा, जैसे कि अभी मैं एक जो कोरोना काल में महिलाओं की सामाजिक और आर्थिक स्थिति पे बात कर रही थी, तो उस पे हमने फैक्ट इकट्ठा किया। हम कई रिस्पोंडेंट्स के पास गए, किसी का कुछ आया, किसी का कुछ आया, किसी ने कुछ आंसर दिया, किसी का किसी को रोल स्ट्रेन नहीं हुआ, किसी को सोश-, डुअल सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं आई, पर किसी पे बहुत ज़्यादा आई। जैसे वर्किंग वुमेन है, उनमें किसी पे इकोनॉमिक क्राइसिस आप देखिए तो जो पब्लिक सेक्टर्स की वुमेन हैं उनके पर इकोनॉमिक क्राइसिस कम आई होगी in comparison to private sector में जो इन्वॉल्व महिलाएँ हैं, जो वर्किंग महिलाएँ हैं। तो इस तरह से हमारे पास अलग-अलग फैक्ट्स इकट्ठे हुए। उन फैक्ट को सुव्यवस्थित करने मतलब उसको हम फिर अरेंज करते हैं, वही वाइल्ड टैब्यूलेशन, हम एक्सेल पे ये काम करते हैं या बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स हैं जैसे एस पी एस एस है एक सॉफ्टवेयर, हम इस पे सारे चीज़ को व्यव-, सुव्यवस्थित करते हैं। ये जो फैक्ट हमने फील्ड से इकट्ठा करके लाया, फिर वर्गीकृत करते हैं, क्लासीफाई करते हैं एंड परस्पर संबंधित करने के लिए इसे अवधारणात्मक प्रारूप प्रदान करते हैं। ये नहीं कि हम इसको डाटा फॉर्म में छोड़ दिए, फिर हम उसको डील करेंगे, हम उसको एक्सप्लेन करेंगे कि इतने प्रतिशत महिलाओं ने ये उत्तर दिया, इतने प्रतिशत महिलाओं का जो है आंसर वो इस तरफ है, और इस तरह से फिर हम आगे एक थ्योरी को बिल्डअप करते हैं। ठीक है, तो समझ में आया आपको? आगे बढ़ते हैं। प्रत्येक विषय वैज्ञानिक शोध द्वारा अपनी विषय वस्तु से संबंधित तथ्यों को यथार्थ रूप में समझने का प्रयास करता है तथा तथ्यों को परस्पर संबंधित करके सार्वभौमिक नियमों अथवा सिद्धांतों का निर्माण करने का प्रयास करता है। एवरी सब्जेक्ट साइंटिस्ट, जितने भी जो विषय वैज्ञानिक होते हैं, अपने अपने विषयों के जो वैज्ञानिक होते हैं, tries to understand the facts related to subject matter, जो उन लोगों ने विषय वस्तु बनाई थी। जैसे अभी मैंने कहा कि कोरोना काल में महिलाओं की सामाजिक आर्थिक आ, हमें इस पे शोध करना है, इस पे रिसर्च करना है, तो हमारा एक सब्जेक्ट मैटर तैयार हुआ। इस सब्जेक्ट मैटर से रिलेटेड हम फैक्ट्स को कलेक्ट करेंगे, ठीक है, बाय साइंटिफिक रिसर्च, साइंटिफिक तरीके से, जो मैंने साइंटिफिक तरीका पूरा बताया उसके आधार पे हम फैक्ट्स को कलेक्ट करने का की तैयारी करेंगे। And also tries to form universal rules और principle by inter relating these facts. और इन जो तथ्य हमारे पास इकट्ठे हो गए इनको आपस में को रिलेट करके एक यूनिवर्सल थ्योरी या प्रिंसिपल को हम बिल्डअप करने का प्रयास करेंगे, and that is called theory. इस पे भी बहुत मतभेद है, आगे मैं बताती हूँ कि किस तरह से थ्योरी, कई लोगों ने माना है कि theory is universal in nature, कई लोगों ने माना है कि थ्योरी का यूनिवर्सल नेचर नहीं है, तो इस पे भी आगे बात होती है। समाजशास्त्र में इसमें कोई अपवाद नहीं है। यद्यपि टीबी बोटोमोर, अब देखिए टीबी बोटोमोर का यहाँ पर स्टेटमेंट अलग है। अभी तक हमने बात किया कि जो भी सोशल साइंटिस्ट होता है या जो जो सब्जेक्ट साइंटिस्ट होता है वो अपने सब्जेक्ट मैटर से रिलेटेड अलग-अलग फील्ड में जाके फैक्ट्स को इकट्ठा करता है और फैक्ट्स को आपस में इंटर रिलेट करके एक यूनिवर्सल थ्योरी या प्रिंसिपल को एक फ्रेम करता है। पर डीबी बोटोमोर का क्या कहना है? उनका कहना है कि वर्तमान समय तक ऐसा कोई भी सामान्य समाजशास्त्री सिद्धांत विकसित नहीं हो पाया है जो मान्य अथवा व्यापक रूप से स्वीकृत हो। इनका कहना है कि आज तक कोई भी ऐसा social theory, sociological theory buildup नहीं हुआ है जिसको हम यूनिवर्सली मान लें कि ये हर जगह पर हम इसको प्लेस कर सकते हैं। जैसे साइंस का होता है, साइंस में आप देखिए कि दो molecules of hydrogen and one molecules of water जो है मिलकर, oxygen, sorry, two molecules of hydrogen and one molecules of oxygen मिलकर के वाटर बनाते हैं, एच टू ओ बनाते हैं। और ये थ्योरी हर जगह है, ठीक है। हम यहाँ रहे तो भी यही थ्योरी है, फॉरेन में कहीं जाए तो भी यही थ्योरी रहेगी, ठीक है। समय काल दोनों, मतलब समय और काल और स्थान, कहीं पर भी इसका प्रभाव नहीं ख़त्म होता है। अगर हम आज से 50 साल, 100 साल, 200 साल पहले की बात करें तो भी दो मॉलिक्यूल्स ऑफ हाइड्रोजन और वन मॉलिक्यूल्स ऑफ ऑक्सीजन मिलकर के ही वाटर बनाते थे और आज भी वही है, ठीक है। मतलब समय का कोई प्रभाव नहीं पड़ा। स्थान अगर हम यहाँ हैं तो भी यही है, फॉरेन में कहीं भी रहेंगे तो भी यही रहेगा, ठीक है। चंद्रमा पे भी चले जाए अगर वाटर है तो वहाँ भी यही थ्योरी रहेगी। तो ये समय काल स्थान परिवर्तित नहीं होता है, बल्कि इस सोशल साइंसेज में जो थ्योरीज बनती हैं उनको हम यूनिवर्सलाइज्ड नहीं कह सकते। ऐसा बोटोमोर का कहना है कि अब तक ऐसी कोई थ्योरी बनी नहीं है। प्रारंभ के समाजशास्त्रियों का यह दावा कि उन्होंने मूलभूत एवं सार्वभौमिक नियमों की खोज करने में सफलता प्राप्त कर ली थी, आज के समाजशास्त्री स्वीकार नहीं करते तथा यह तर्क देते हैं कि प्रारंभिक समाजशास्त्रियों के प्रयास वास्तव में अवधारणाओं के निर्माण तथा वर्गीकरण से ही मुख्यतः संबंधित रहे हैं। मतलब बोटोमोर का कहना है कि पहले के जो समाजशास्त्री थे, मतलब जो क्लासिकल सोशियोलॉजिस्ट थे, वो कहते थे कि हम लोगों ने यूनिवर्सल थ्योरी बना ली, पर वो यूनिवर्सल थ्योरी नहीं थी, वो एक तरह की अवधारणा थी जो कि निर्मित हुई है, ठीक है। इसको इंग्लिश में भी मैं पढ़ देती हूँ कि there is no exception in sociology but according to T B Bottomore, T B Bottomore till the present time no such general sociological theory has been developed which is accepted or widely accepted, ठीक है। इसी तरह एक फेयर चाइल्ड का भी डेफिनेशन है कि फेयर चाइल्ड ने डिक्शनरी ऑफ सोशियोलॉजी में, इनकी बुक है, समाजशास्त्री सिद्धांत की परिभाषा इन शब्दों में दी है। इन्होंने क्या डिफाइन किया कि सामाजिक घटना के बारे में ऐसा सामान्यीकरण जो पर्याप्त रूप में वैज्ञानिकता पूर्वक स्थापित हो चुका है तथा समाजशास्त्री व्यवस्था के लिए आधार बन चुका है। Such a generalization about social phenomena which has been sufficiently scientifically established and can become the basis of sociological system. तो देखिए फेयर चाइल्ड ने भी इसी तरह से डिफाइन किया है। तो आप अब समझ गए होंगे अच्छे से कि सिद्धांत या समाजशास्त्री सिद्धांत कैसे निर्मित होते हैं। तो समाजशास्त्री सिद्धांत इस तरह से निर्मित होते हैं कि जब वो साइंटिफिकली प्रूव्ड होते हैं, जो साइंटिफिक प्रोसेस दिए गए हैं उसके थ्रू जब हम कोई इन्वेस्टिगेशन करेंगे, कोई हम रिसर्च करेंगे और वो इस तरह से आगे बढ़ेगा, मतलब फैक्ट्स का हम कलेक्शन करेंगे, उसका जनरलाइजेशन करेंगे, उसका एनालिसिस करेंगे, उसको हम फिर तब एकीकृत करके एक सिद्धांत का निर्माण करेंगे। मेरे ख्याल से आपको बहुत कुछ Sociological theory समझ में आ गई होगी।
कुछ और मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पढ़े उसको ज़रूर समझिएगा कि समाजशास्त्र में समाजशास्त्रीय सिद्धांत की परिभाषा एवं इसके मूल प्रकृति को लेकर के कई मतभेद है। ठीक है, अभी मैंने एक बताया कि जो टीबी बोटोमोर है उनका कहना है कि इस तरह का यूनिवर्सल थ्योरी कोई फ्रेम ही नहीं हुआ है। टैलकट पार्सन्स का मत है कि समाजशास्त्र में एक ऐसा विशाल परिवेश का सिद्धांत बन सकता है जो संपूर्ण समाज को अपने में समा ले। ठीक अपोजिट देखिए पार्सन्स क्या कह रहे हैं, पार्सन्स कह रहे हैं कि एक ऐसा सिद्धांत बन सकता है जो सभी को अपने में समाहित कर ले, मतलब वो बड़े थ्योरी को बनाने की बात करें, मतलब ठीक डीबी बोटोमोर के अपोजिट। रॉबर्ट मर्टन क्या कहते हैं, रॉबर्ट मर्टन इस विचारधारा से बिल्कुल असहमत हैं। उनका तर्क है कि जितना अनुसंधान कार्य विशुद्ध विज्ञान में हुआ है उसका सौवां भाग भी समाजशास्त्र में नहीं हुआ है। मर्टन का मानना है कि आज हम अधिक से अधिक मध्य स्तरीय मिडिल रेंज थ्योरी का निर्माण कर सकते हैं। देखिए पार्सन्स जहां ग्रैंड थ्योरी की बात करें वो कह रहे हैं कि ऐसा सिद्धांत निर्मित हो सकता है या हुआ है जो पूरे जो समाज है उसको अपने में समाहित कर ले, मतलब वो थ्योरी पूरे सम, संपूर्ण समाज पर लागू हो सकती है। पर रॉबर्ट मर्टन का कहना है कि नहीं, ऐसी कोई थ्योरीज नहीं बनी, बन सकती है, क्योंकि जितना काम प्योर साइंसेज में हुआ है, प्योर साइंसेज में इस तरह के हम यूनिवर्सल थ्योरी को बना सकते हैं, पर कहा जाए कि समाजशास्त्र में इस तरह तो उसका सौवां भाग भी समाजशास्त्र में नहीं बना। हाँ, समाजशास्त्र में हम जिन थ्योरीज की बात कर सकते हैं वो मिडिल रेंज थ्योरी हो सकती है, मध्य स्तरीय सिद्धांत। जब हम लोग मर्टन पढ़ेंगे तो मर्टन के मिडिल रेंज थ्योरी को कंप्लीट हम लोग पढ़ेंगे। वैसे मेरा एक वीडियो मर्टन का है, आप उसको ज़रूर देख लीजिएगा मिडिल रेंज थ्योरी को समझने के लिए। जॉर्ज होमन्स का तर्क है कि हाल में समाजशास्त्र में जो कुछ लिखा गया है उसे किसी भी तरह से सिद्धांत की श्रेणी में नहीं रखा जा सकता। अधिक से अधिक आज समाजशास्त्र के सिद्धांत के नाम पर जो कुछ है वे मात्र प्रस्ताव हैं, प्रीपोजिशन है। देखिए होमन्स का कहना है कि जो भी बना वो थ्योरीज नहीं है। अब एक चीज़ मैं और यहाँ बताऊंगी कि क्लासिकल थ्योरीज क्या होती है। जैसे अगर पूछ दिया जाए आपसे कि क्लासिकल थ्योरी क्या है, तो आप ये कह सकते हैं कि जो प्रेपोजिशंस पे बेस्ड थे, जैसे कि कई सारी ऐसी थ्योरी हैं, जैसे शुरू के मार्क्स की जो थ्योरी है या अगस्त कॉम्ट की जो थ्योरी है, वो प्रेपोजिशन पे बेस्ड थे और उसी प्रेपोजिशन को आगे बढ़ा करके हम फिर जो थ्योरी को सेटअप करते हैं, या आप उसी को आधार बना करके नई थ्योरी बनाई जा सकती है। जैसे अगर आज हम कुछ नई थ्योरीज बिल्डअप कर दें, जैसे आजकल गार्बेज वर्ल्ड की बात हो रही है, मुंबई के एक बहुत फेमस समाजशास्त्री हैं उन्होंने गार्बेज वर्ल्ड की बात की है, मुंबई यूनिवर्सिटी से ही संबंधित है, तो वो थ्योरी आप देखिए अपने में नहीं है, ठीक है। अब उस थ्योरी को आधार बना करके हम और आगे थ्योरी बनाएंगे तो वो नई थ्योरीज बनेगी और वो गार्बेज वर्ल्ड की थ्योरी क्या हो जाएगी, क्लासिकल थ्योरी हो जाएगी। तो इसी तरह जैसे संघर्ष सिद्धांत आए, तो संघर्ष सिद्धांत एक जैसे अब जैसे मैं एक और बताती हूँ, मार्क्स और हीगल की बात मैं करती हूँ कि हीगल ने जो थ्योरी दिया उसको मार्क्स ने उलट दिया, ठीक है। अभी आप जब डिटेल में पढ़ेंगे तो आप जानेंगे कि मार्क्स की क्या वर्ग संघर्ष की थ्योरी थी और भी बहुत सारी थ्योरी थी। तो जो हीगल ने थ्योरी दी थी उसको मार्क्स ने कहा कि हीगल की थ्योरी जो है वो सिर के बल खड़ी है और अब मैं इसे पैर के बल खड़ा करना चाहूँगा, और मार्क्स हीगल की थ्योरी को मार्क्स ने उलट दिया। तो हीगल की थ्योरी वहाँ पर क्या हो गई, एक क्लासिकल थ्योरी हो गई और उसके आधार पे एनालिसिस शुरू हुआ। तो होमन्स कहते हैं कि थ्योरी जैसी तो कोई बात ही नहीं है, जो है वो प्रिपोजिशंस है, प्रस्ताव हैं और उसके आधार पे हम आगे काम करते हैं। तो देखिए आपको मैंने सोशलॉजिकल थ्योरी में कई लोगों के बारे में बताया, टीबी मोर का बताया, फेयर चाइल्ड का बताया, टालकेट पार्सन्स को बताया, मर्टन को बताया, होमन्स को बताया। देखा आपने कि हर लोग अलग-अलग तरह की बातें कर रहे हैं। कुछ कह रहे हैं कि Theories बिल्डअप हो सकती है, वो भी ग्रैंड थ्योरी जो कि पूरे समाज पे लागू हो सकती है। कोई कहता है कि नहीं ग्रैंड थ्योरी नहीं पर मिडिल रेंज थ्योरी बिल्डअप है समाज में, आ, वो काम कर रही है। कई लोगों का कहना है कि नहीं Theories तो है ही नहीं, आ, कई लोगों का कहना है कि थ्योरी ना होकर के प्रस्ताव हैं, अलग-अलग प्रिपोजिशंस हैं, उस पर हम सोशल इवेंट्स और सोशल इंटरेक्शंस को हम डिफाइन कर सकते हैं। समाजशास्त्री सिद्धांत के प्रति अरुचि का एक और कारण भी है। ऐसा कहा जा सकता है कि सिद्धांत वास्तविकता से काफ़ी दूर हैं। एक और वास्तविकता यह है कि समाज में दंगे हैं, भ्रष्टाचार है, विस्फोट है, जनसंख्या है, तो दूसरी ओर समाजशास्त्री सिद्धांत इन, इन वास्तविकताओं का कोई लेना देना नहीं है। ऐसा माना जाता है कि सिद्धांत तो औपचारिकताएं मात्र हैं, परंतु यह बिल्कुल निरर्थक वक्तव्य है। समाजशास्त्री सिद्धांत तो ऐसे संदर्श पर्सपेक्टिव हैं जिनके प्रयोग से समाज को देखने का नज़रिया या दृष्टिकोण बदल जाता है। शुरू में बहुत आरोप लगे Sociological theories पे, आ, लोगों का कहना था कि Theories तो है ही नहीं। आ, एक तरफ आप समाज में बड़े-बड़े Theories की बात कर रहे हैं, आप एक्शन की बात कर रहे हैं, आप इंटरेक्शन की बात कर रहे हैं, आप कोऑपरेशन की बात कर रहे हैं, आप कन्फ्लिक्ट की बात कर रहे हैं। एक तरफ आप ये ये बात कर रहे हो और एक तरफ समाज में बहुत सारे दुर्व्यवस्थाएं भी हैं। तो सोशियोलॉजी का ये काम नहीं है कि समाज की व्यवस्था को बहुत सुदृढ़ कर देना या एकदम से बदल देना। जो व्यवस्था है, जो इवेंट्स हो रहे हैं, जो घटनाएं हो रही हैं, उसके पीछे कारण क्या है, इसका पता लगाना, और फिर कारण का पता लगा करके फिर हम कुछ ऐसे रिकमेंडेशंस, सुझाव देते हैं अपनी सरकार को, हो सकता है जिसके मानने से आगे व्यवस्था बदल जाए। पर ये नहीं कहा जा सकता कि हम व्यवस्था को बदलने की बात कर रहे हैं। हम ये पढ़ते हैं, पढ़ाते हैं कि आखिर समाज कैसे चल रहा है, उसके पीछे क्या कारण है, कॉज और उसके रिलेशंस को, कॉजल इफ़ेक्ट को हम जानने की कोशिश करते हैं। इसलिए बाद में इस आरोप को पूरी तरह से खारिज कर दिया गया कि नहीं, जो समाजशास्त्रीय सिद्धांत हैं उसके पीछे हम कहें कि कोई तर्क नहीं है, कोई रीज़न नहीं है, तो ये बिल्कुल निरर्थक बात है। Sociological थ्योरी तो ऐसे पर्सपेक्टिव को जन्म देते हैं जिससे कि हम समाज में जो हमारा देखने का नज़रिया है वो बदल जाता है। जैसे आप सिंपल किसी से पढ़िए तो आप जानेंगे विवाह क्या है, पर आप जब समाजशास्त्रीय दृष्टि से पढ़ेंगे तब आप महत्व जानेंगे परिवार की, विवाह की, नातेदारी की। तो बहुत अलग तरीके से समाजशास्त्र जो है वो समाज को को देखने का एक नज़रिया स्थापित करता है। प्रत्येक समाजशास्त्री समाज की प्रत्येक घटना को वैज्ञानिक पद्धति पद्धति से देखता है, वह कुछ पूर्वानुमानों को लेकर चलता है और फिर इन दिन प्रतिदिन की घटनाओं को एक निश्चित अनुसंधान विधि के संदर्भ में समझता है। वही मैंने बताया कि कुछ हम हाइपोथेसिस बिल्डअप करते हैं, हाइपोथेसिस या पूर्वानुमान एजम्पशंस हम बिल्ड बिल्डअप करते हैं और फिर वैज्ञानिक पद्धति से जो साइंटिफिक मेथड्स है, जो मैंने पूरा स्टार्टिंग में साइंटिफिक मेथड्स बताया, साइंटिफिक मेथड से हम उसको फिर समझने का प्रयास करते हैं। Theories vary in scope depending on the scale of the issues that they are meant to explain. अभी चर्चा हो रही थी कि विभिन्न विभिन्न तरह के सिद्धांत हो सकते हैं, जैसे मैक्रो लेवल Theories होती है, theories related to the large scale issues and large group of peoples. जो मैक्रो लेवल्स होते हैं वो बड़े समूह के लिए सिद्धांत जो निर्मित होते हैं उनको मैक्रो Theories कर कहते हैं। माइक्रो Theories जिसका कि रिलेशन बहुत स्मॉल ग्रुप से रिलेटेड होता है। Grand theories attempt to explain large scale relationship and answer fundamental questions such as why society form and why they change. जो इस तरह के जो fundamental questions हैं जो कि किसी पर्टिकुलर स्पेस से रिलेटेड नहीं, मतलब किसी पर्टिकुलर प्लेस से रिलेटेड नहीं, जिसे बात किया जाए कि जो सोशल प्रॉब्लम्स होते हैं वो हर सोसाइटी में वेरी करते हैं ना। आप जानते हैं कि जो जैसे अगर भारत के संदर्भ में देखा जाए तो भारत की सामाजिक समस्याएँ अलग हैं, अमेरिका के संदर्भ में देखें तो वहाँ की सामाजिक समस्याएँ अलग हैं। कहीं पर रेस को लेकर के सोशल प्रॉब्लम है तो कहीं पर कास्ट को लेकर के सोशल प्रॉब्लम है। तो ऐसे अलग Theories बनती हैं। पर ऐसे कुछ क्वेश्चंस हैं जो हर जगह एप्लीकेबल हैं, जैसे वाई सोसाइटी फॉर्म, समाज क्यों निर्मित हुआ, क्यों समाज परिवर्तित हो रहा है, ये क्वेश्चंस फंडामेंटल क्वेश्चंस हैं। तो ऐसे के लिए ग्रैंड Theories बनती है। तो ग्रैंड Theories जो फंडामेंटल क्वेश्चंस हैं, जो हर सोसाइटी के क्वेश्चंस के लिए सेट हैं, तो ऐसे को ग्रैंड Theories कहते हैं। मैक्रो Theories जो बड़े सोसाइटी और लार्ज सोसाइटी पे प्लेस करती है वो मैक्रो Theories होती है। और माइक्रो Theories मतलब जो स्मॉल ग्रुप्स, स्मॉल सोसाइटी के लिए Theories बिल्डअप होती है, क्योंकि हर व्यक्ति का जो है नेचर वो अलग-अलग है। हम एक Theories को सभी जगह सेट कर दें वो पॉसिबल नहीं है, इसलिए सोशियोलॉजी में अलग-अलग तरह की Theories बिल्डअप हुई, ग्रैंड Theories हुई, मैक्रो Theories हुई, माइक्रो Theories हुई, और कुछ तो कहा जाता है कि पैराडाइम्स भी हुए, मतलब Theories की जगह पे पैराडाइम्स हैं, वो आपको मर्टन के अगेन थ्योरी में आपको पढ़ने को मिलेगा। तो sociological theory is constantly evolving and should never be considered complete. Classic sociological theories are still considered important and current, but new sociological theory build up uh, upon the work of their predecessors and add to them. Cohen ने ये बताया, अभी मैंने ये बात रखी थी कि जो समाजशास्त्रीय सिद्धांत है वो लगातार बनने वाली, लगातार चलने वाली चीज़ है, कि ऐसा नहीं कि एक बार Theories बन गई तो फिर नहीं बनेगी, ऐसा बिल्कुल नहीं है। Theories कॉन्स्टेंटली इवॉल्विंग है, क्योंकि सिनारियो बदलते हैं, इस सिनारियो को समझने का तरीका बदलता है, तो Theories भी बदलती हैं और नई Theories बिल्डअप होती हैं। पर जो क्लासिकल Sociological theories हैं वो हमेशा से एक, हमेशा से करंट रहती हैं, क्योंकि उसी को आधार बना करके नए सिद्धांतों का निर्माण होता है। ठीक है, तो आप जैसे कि classical theories जैसे कॉम्टे की, मार्क्स की, ये सब classical theories है और उसी का आधार बना करके नए सिद्धांतों की रचना होती है। तो ये नहीं कह कहा जा सकता कि classical theories बस अब उसका इम्पोर्टेंस ख़त्म, ऐसा बिल्कुल नहीं है। They are still important, they are still current. ये हम कह सकते हैं कि जो क्लासिकल समाजशास्त्रीय सिद्धांत है वो हमेशा करंट रहते हैं, हमेशा जीवंत रहते हैं, क्योंकि उसी के आधार पे नए सिद्धांतों का निर्माण होता है। तो आपने पढ़ा Sociological theory की आ, क्या है, क्योंकि ये वीडियोस फिर बहुत लंबा चला जाएगा, इसलिए मैं इसको आगे अभी नहीं एक्सटेंड कर रही हूँ। Sociological theory का जो कंसेप्ट है आप उसको कई पार्ट्स में पढ़ेंगे। तो आपने अभी पहला पार्ट देखा कि Sociological theories है क्या, उसके पीछे कौन-कौन से और Theories हैं, जैसे मैंने मैक्रो Theories की बात की, माइक्रो Theories की बात की, ग्रैंड Theories की बात की, अलग-अलग थिंकर्स का आस्पेक्ट मैंने लिया कि फेयर चाइल्ड का क्या कहना है, बोटोमोर का क्या कहना है और मर्टन का क्या कहना है, पार्सन्स का क्या कहना है। और कुछ रिसोर्सेज में आप भी आ, इस समय आप कुछ रिसोर्सेज स्क्रीन को पे देख रहे होंगे, जो रिसोर्सेज मैंने लिया है, जहाँ जिस सोर्सेज को मैंने लिया, जैसे टी बी बोटोमोर की किताब बहुत ज़्यादा पूछी जा सकती है ये सब, और गुडे एंड हांट की, फिर आप इग्नू के नोट्स का मैंने सहारा लिया है, U K essays dot com का मैंने लिया है, और दोषी और जैन की बुक को मैंने प्रेफर किया है। तो ये सब सोर्सेज हैं जिसको मैं कंसिडर करके आपके लिए ये नोट्स बनाती हूँ। और अब अगले वीडियो में हम लोग नेचर ऑफ Sociological theory पढ़ेंगे, क्योंकि अगर इसमें समअप कर देंगे तो बहुत बड़ा वीडियो होगा और भी बोरिंग बोरिंग हो जाएगा। लाख मैं बहुत कोशिश कर रही हूँ अच्छे से पढ़ाने की, पर आपको बोरिंग लग सकता है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो का ज़रूर का इंतज़ार करिएगा, देखिएगा, एक दो दिनों में मैं उस वीडियो को ला दूँगी। तो नेक्स्ट वीडियो है नेचर ऑफ Sociological theory, और उससे पहले आप सोशल थॉट को ज़रूर पढ़ लीजिए और ये वीडियो को कंप्लीट देखिए Sociological theories. तब तक के लिए आप सबको बाय बाय, बहुत अच्छे से रहिएगा, ध्यान रखिएगा, बाय।